आज हम क्लास्ट्री का हिंदी सब्जेक्ट पढ़ेंगे जो कि हिंदी सहीता बुक से लिया गया है इसका फर्ष्ट अध्याए पहला अध्याए है जब सूरज जग जाता है यह एक कवीता है पहले इसका हम कवीता परिचय देखते हैं प्रता काल सूरज के आने पर रात अपनी अंधकार रूपी चादर समेट कर चली जाती है हर तरफ उजाला ही उजाला चा जाता है पंची चीची करके गीत सुनाते हैं हर तरफ खुसिया ही खुसिया चा जाती है इस कवीता में सुर्य के आने पर प्राकिर्ती में क्या-क्या परिवर्तन होता है उसके बारे में बताया गया है उद्देश, परुपकार, निश्वार्त, भाव और प्राकिर्तिक संदरी का वर्नन है आईए अब हम लोग कवीता पढ़ते हैं आखे मलकर धीरे धीरे सूरज जब जग जाता है सिर्पर रख कर पाउं अंधेरा चुपके से भाग जाता है इन पंतियों में यह क्या कहा गया है कि जब सुबह होती है और सूरज उगता है तो अंधेरा दूर हो जाती है और हर तरफ उजाला ही उजाला होता है अगला पंति है हॉले से मुस्कान बिखेरे पात सुनहरे हो जाते हैं डाली डाली फुदक फुदक कर सारे पंची है गाते इन पंतियों में यह कहा गया है कि हौले से मुस्कान बिखेरे पात सुनहरे हो जाते हैं पात का मतलब होता है पत्ता पत्ता अर्थार्थ पेड़ पौधे के पत्ते मतलब जब सूरज की किरने सुबा सुबा पत्तो पर पढ़ती है तो पत्ते जो है सुनहरे कलर सोने के कलर मतलब खुसाल हो जाते हैं पत्ते जो है खुसाल हो जाते हैं मतलब की कह सकते हैं कि पत्ते क्या है हरे भरे हो जाते हैं अडाली डाली पर पंच्छी जो है फुदक फुदक कर गाने गाते हैं थाल भरे मोती लेकर धरती स्वागत करती है नठखट किरने वन उपवन में खूब चौकडी भरती है इन पंतियों में यह कहा गया है कि जब सुरी की रोसनी धर्ती पर पड़ती है तो धर्ती उसका स्वागत करती है और सुरी की किरने जो है वन में उपवन में खूब जो है चौकड़ियां लगाती है सुरी की किरने हर तरफ फाइल जाती है वन में उपवन में जंगल जाड में है न सारे में सुरी की किरने जो है मैदानी छेतर में हर जगा मतलब धरती के हर उसकोने तक सुरी की किरने पहुँच जाती है और धरती जो है उजाला मैं हो जाती है कलकल बहती हुई नदी में सूरज खूब नहाता है कभी तैरता है लहरों पर डुबकी कभी लगाता है इन पंतियों में यह कहा गया है कि धरती पर जितने भी नदी है उस पर भी सूरी की किरने पढ़ती है और उस पर पढ़ते ही उसके चारों तरफ नदी के चारों तरफ नदी के पानी के चारों तरफ सूरी की किरने बिखर जाती है और चारों तरफ फैल जाती है परवत घाटी पार करे मैदानों में चलता है दिन भर चल कर ठक जाता सांज हुए फिर ढलता है इन पंतियों में यह कहा गया है कि जब सुरी की किरने निकलती है तो परवत नदी परवत घाटी यह सबसे होते हुए साम होते ही वो डूब जाता है सुरी की रोशनी जो है खत्म हो जाती है और फिर से अंधेरा ढलने लगता है नींद उतरती आँखों में फिर सोने चल देता है हमें उजाला दे करके कभी नहीं कुछ लेता है इस पंति में यह कहा गया है कि सुरी की रोशनी और सुरी जो है नींद उतरती आँखों में फिर से सोने चल देता है और हमें उजाला देता है और हमसे कभी भी कुछ नहीं लेता है मतलब यह जिन्दगी भर हमें उजाला देती है पर हमसे कुछ भी नहीं मांगती है यह कवीता जो है रामिश्वर कमबोज हिमानसु की द्वारा लिखी गई है अब हम लोग देखते हैं हमने पाट से सीखा परोपकार अर्थार्थ दुसरों की मदद करने चाहिए पहली बात जो हमने सीखा परोपकार अर्थार्थ दुसरों की मदद करने चाहिए दुसरा नीश्वार्थ मतलब बिना स्वार्थ के बिना कोई फायदे के नीश्वार्थ भाव से कारे करना चाहिए तीसरा जो पॉइंट है सूरी के उदित होने पर प्रकिर्थी में नवीन चेतना का संचार हो जाता है आईए अब हम लोग सब्दार्थ देखते हैं अंधकार अंधेरा मतलब अंधकार हौले मिन्स धीरे पात मिन्स पत्ते सुनहरे सोने के रंग जैसे नटखट सरार्ती किरने रोसनी की या प्रकास रिखा उपवन मिन्स भगीचा बाग चोकड़ी जानवर का चारो पैर एक साथ उठाते हुए दोड़ना या छलांग लगाना चोकड़ी कहलाता अगला है परवत परवत पहाड घाटी का मतलब होता है परवतों के बीच का अस्थान घाटी सांज मतलब साम इसमें कुछ मुहाबरी दिये हुए हैं अपने कॉपी में लिखना भी है पहला है अंधेरा स्वागत नटखट किरने चोकड़ी लहरो डुबकी सांज उतरती ठाल भरे आखो इन सब सब्दों को पढ़ना है पढ़ने का अभ्यास करना है और अपने कॉपी में भी लिखना है आगे है अभ्यास मौखिक प्रस्ण ये सब प्रस्णों को आप लोग को खुद से करना है जदी आप अच्छे से कविता को सुन लेते हैं और दो-चार बार पढ़ लेते हैं तो आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा गह है कौन चुपके से भाग जाता है तो आपका अंसर हो जाएगा अंधेरा ख है वन उपवन में कौन उच्छल उद मचाती है रोसनी अर्था सुरी की किरने गह है धर्ती किसका स्वागत करती है तो धर्ती सुरी की किरने का स्वागत करती है सुरी की रोसनी का स्वागत करती है तो यहाँ पे लिखेंगा हम लोग सुरी की रोसनी या सुरिकी किरने का गह यह कवीता किसने लिखी है तो हमने बताया यह कवीता जो है रामेश्वर कमबोज हिमानसु के द्वारा लिखी गई है आगे है लिखित प्रस्ण जिसको आप लोग को खुद से करना है पढ़ करके पत्ते कब सुनहरे हो जाते हैं तो पत्ते इसका अंसर हो जाएगा पत्ते सुरिकी रोशनी पढ़ने पर सुनहरे हो जाते है खा है डाली डाली पर कौन गा रहे हैं तो अंसर इसका हो जाएगा डाली डाली पर पंच्छी गा रहे हैं गह है सूरज नदी में कैसे नहाता है तो इसका अंसर हो जाएगा सूरज जो है नदी में के लहरो में उचल कुद कर नहाता है घह है अंधेरा कैसे भाग जाता है इसका अंसर हो जाएगा अंधेरा सुरी की रोशनी के आने पर भाग जाता है थर्ड प्रस्ट तिसना कोश्चन में कह रहा है कवीता की पंतियां पूरी कीजिए इसको देखना है आपके कवीता में दिया गया है और उसको देख करके पूरा करना है और उसको याद भी करना है अगला कोश्चन नमर 4 सही उत्तर पर सही का निसान लगाईए को है सूरज किस में नहाता है तो option दिया हुआ है नदी में आसमान में दोनों सही है तो आपका अंसर हो जाएगा नदी में खाँ है प्रस्ण पाठ के अनुसार दीन भर चलते चलते कौन ठक जाता है चंदरमा सूरज और इनसान तो आपका अंसर हो जाएगा सूरज यह अंसर हो जाएगा सूरज गौन नमबर है पाठ से क्या सीख मिलती है उच्छल कुद करो दीन भर चलते रहो सब की भलाई करो तो अंसर हो जाएगा यहाँ पे सब की भलाई करो अब हम देखेंगे जीवन मुल इस पार्ठे का जीवन मुल क्या है अपने जीवन में किस तरह से इसके उप्योग कर सकते है सुरी की दिन्चरिया क्या है यदि सुर्य नित्य निकलना छोड़ दे तो क्या होगा जदि सुरज डेली नहीं निकले तो क्या होगा इस पर विचार करना है पार्ट से सूरज की कौन-कौन सी विशेस्ताईं पता चलती है इस पर भी विचार करना है तो इस प्रकार हमारा पहला अध्या है सूरज जब जग जाता है पार्ट कवीता जो है उसकी समाप्ति होती है आगे का प्रस्म आप लोग खुद से कर सकते हैं कोर्सिस कीजिए इस प्रकार अब हम लोग अगले वीडियो में अगले अध्याय को देखेंगे और उसको पढ़ेंगे और उसको समझेंगे